स्तुति महिमा ईशु प्रभु जी गाते आते हैं तुझ पास jeevan jal के प्यास एक ही तो है आस जग निर्माता मुक्तिदाता jeevan jal देखा jeevan jal देखा jeevan jal देखा।
प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम पर प्रेम भरा नमस्कार। प्रभु की आसीम करुणा से पिछले पाँच साल से शुभ संदेश चैनल द्वारा प्रस्तुत किए इस jeevan jal कार्यक्रम में आपका स्वागत करते हैं। यह कार्यक्रम बहुत प्रियजनों के जीवन में प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करके उद्धार पाने और मसीह जीवन के लिए एक आशीष का कारण हो गया है। प्रभु की महिमा हो। परमेश्वर का वचन कहता है, क्या ही धन्य है हर एक जो यहोवा का भय मानता है और उसके मार्गों पर चलता है। यही इस jeevan jal कार्यक्रम का उद्देश्य है कि आप अपने परिवार के साथ परमेश्वर के वचन में सच्चाई का मार्ग एवं प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास के द्वारा सच्चाई का जीवन अनुभव कर सके। आपके और आपके परिवार का उद्धार और आशीष का कारण ठहरे, यही हमारी प्रार्थना है। इस कार्यक्रम का लाभ उठाते हुए आप इस विषय में जरूर अपने पड़ोसी और प्रियजनों के सूचित करें। साथ ही करस्पॉन्डेंट के माध्यम द्वारा मराठी, हिंदी और अंग्रेजी भाषा में बाइबल का अध्ययन भी कर सकते हैं। प्रभु का वचन सुने और आशीष पाए। आमेन।
jeevan jal कार्यक्रम देखने वाले सभी दर्शकों को जगत के उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में नमस्कार। यूहन्ना अध्याय सात और पद सैंतीस में पवित्र शास्त्र वचन में ऐसा लिखा हुआ है, यीशु ने लोगों को पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। जो मुझ पर विश्वास करेगा उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियाँ बह निकलेंगी। क्या आप जीवन में प्यासे हैं या सच्चाई की तलाश में हैं? प्रभु यीशु मसीह आपकी प्यास को बुझाना चाहते हैं, आपके सवालों के जवाब देना चाहते हैं। तो आइए आज परमेश्वर के संदेश को सुनने से पहले अपने मनों को तैयार करें और इस मधुर संगीत का आनंद उठाएं।
तू प्यार का दरिया है, तेरी बूंद के प्यासे हम, कहीं बढ़ते कदम नहीं रुकने के हम, तेरे साथ चलेंगे हम। तू प्यार का दरिया है। आ, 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 तेरी महिमा के गीतों से आकाश गुंजा देंगे, तेरे प्यार के फूलों से वीरान सजा देंगे, तेरी एक खुशी के लिए सह लेंगे हजारों गम। तू प्यार का दरिया है, तेरी बूंद के प्यासे हम, कहीं बढ़ते कदम नहीं रुकने के हम, तेरे साथ चलेंगे हम। तू प्यार का दरिया है। आ, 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 आ।
आकाश के पक्षी भी तेरे गीत सुनाते हैं और चाँद सितारे भी तेरी महिमा गाते हैं। यह धरती बजाए साज और नगमे सुनाए गगन। तू प्यार का दरिया है, तेरी बूंद के प्यासे हम, कहीं बढ़ते कदम नहीं रुकने के हम, तेरे साथ चलेंगे हम। तू प्यार का दरिया है।
प्रभु यीशु मसीह के मधुर और मीठे नाम में आप सबों को जय मसीह की। आज शाम की वेला परमेश्वर के वचन के साथ इस jeevan jal के कार्यक्रम के द्वारा आप सबों से बात करने के लिए परमेश्वर ने यह मौका दिया है। मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ। आइए हम आज शाम को परमेश्वर का वचन से, प्रभु से उनकी मीठी बातों को हम लोग सुनेंगे। हमारे आत्मिक जीवन के लिए परमेश्वर ने जो अपना वचन हमें दिया है, जिसे हम परमेश्वर को पहचान सके, परमेश्वर के राह पर हम बढ़ता जाए। परमेश्वर का वचन से एक पद पढ़कर एक नए विषय हम आपके सामने रखना चाहूँगा। इफिसियों की पत्री तीसरे अध्याय और उसका उन्नीस पद मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। इस प्रकार लिखा है, और मसीह के उस प्रेम को जान सको जो ज्ञान से परे हैं, कि तुम परमेश्वर की सारी भरपूरी तक परिपूर्ण हो जाओ। परमेश्वर का धन्यवाद हो। इस पद से मसीह के प्रेम के बारे में मैं आपको आज कुछ बातें बताना चाहूँगा। मसीह के प्रेम के बारे में एक शब्द यहाँ पर बताए हैं, मसीह का प्रेम जो समझ से परे हैं, हमारे ज्ञान से परे हैं। प्रियो, दुनिया में हम कई प्रकार के प्रेम के बारे में जानते हैं। माता-पिता अपने बच्चों से प्यार करते हैं और बच्चे भी अपने माता-पिता से प्यार करते हैं। पति अपनी पत्नी से और पत्नी अपने पति से भी प्यार करते हैं। समाज में भी हम लोग अलग-अलग लोगों से हम अपना प्यार को प्रकट करते हैं और एक लड़का लड़की के बीच में भी जो प्यार होता है ये हमसे अनजान नहीं है। तो दुनिया में इस प्रकार कई प्रकार के प्यार के बारे में हम देखते हैं, लेकिन यहाँ पर जो प्र-, जो प्रेम के बारे में बताया है और उसके बारे में इस प्रकार बताते हैं, ये प्रेम हमारे समझ से बाहर है। दुनिया के प्रेम को हम समझ सकते हैं, उसका आंकलन हम कर सकते हैं, वो कितना हद तक जाएगा ये बात हम जान सकते हैं, लेकिन मसीह के जो प्रेम है, स्वर्ग का परमेश्वर ने मानव जाति से, मुझसे और आपसे जो प्रेम किया है, इस प्रेम के बारे में प्रेरित पौलुस कहते हैं, ये प्रेम हमारे समझ से बाहर है। पौलुस इस प्रकार क्यों कहते हैं इस मसीह प्रेम के बारे में? और उसके सत्रह पद में पौलुस इस प्रेम जो हमारे समझ से परे हैं, इसके बारे में इस प्रकार बताए हैं, विश्वास के द्वारा मसीह तुम्हारे हृदय में बसे कि तुम प्रेम में जड़ पकड़कर और नेव डालकर, अठारह पद जरा सा ध्यान से सुनेंगे, सब पवित्र लोगों के साथ भली भांति समझने की शक्ति पाओ कि उसकी चौड़ाई और लंबाई और ऊंचाई और गहराई कितनी है। पौलुस कहते हैं कि हम उस मसीह की प्रेम को पहचानने का कोशिश करेंगे, यद्यपि वो हमारी समझ से तो परे हैं, परंतु पौलुस कहता है कि उस मसीह को, मसीह के प्रेम को समझने का कोशिश करो, उसकी लंबाई, चौड़ाई और उसकी गहराई को समझने के लिए प्रेरित पौलुस हमें बताते हैं। प्रियो, मसीह की प्रेम की गहराई आज तक कोई नाप नहीं पाया। ऐसा क्या है उस प्रेम में जो उसकी गहराई हम अब तक नाप नहीं पाए हैं? मसीह के प्रेम के बारे में आज हम थोड़ा सा जानने का कोशिश करेंगे। क्या है मसीह के प्रेम? मसीह के प्रेम इतना गहरा क्यों है? मसीह का प्रेम को हमारे दिमाग में समझ पाना इतना कठिन क्यों है? यदि कोई मसीह के प्रेम को समझना चाहे तो सबसे पहली बात यह है कि वही मसीह के प्रेम को समझ सकते हैं जो उस मसीह के प्रेम के कीमत को जो जाना हो। मैं एक और बार आपको बताऊं, मसीह के प्रेम की गहराई को वही समझ सकता है जो मसीह ने उस प्रेम के बदौलत जो कीमत चुकाया है उसे जो समझ सकते हैं। मसीह ने हमसे जब प्रेम किया, मानव जाति से जब प्रेम किए, तो मसीह ने उस प्रेम के बदले में क्या कीमत चुकाया है? बाइबल बताते हैं मसीह ने उसके लिए अपना जान को गवाए हैं। यीशु मसीह ने एक बार इस प्रकार बताए थे, एक मित्र के लिए अपना प्राण देने से भी बड़ा प्रेम नहीं है। एक मित्र के लिए कोई व्यक्ति बहुत कुछ दे सकता है, लेकिन यदि कोई व्यक्ति एक मित्र के लिए अपना जान दे, इसका मतलब है वो उस मित्र से बहुत प्यार करते हैं। प्रियो, प्रभु यीशु मसीह ने उस प्रेम के कारण जो मानव जाति से उन्होंने किया था, मुझसे और आपसे किए थे, उन्होंने अपना जान को उसके लिए गवाया। और दूसरी बात, उस प्रेम को यदि आप समझना चाहेंगे तो हमें मसीह ने जिससे प्रेम किया है, मसीह ने जो मानव जाति से प्रेम किया है, आपको ये समझना जरूरी है कि क्या हम उस प्रेम के लिए लायक है या नहीं। मसीह के प्रेम को, गहराई को यदि आप समझना है तो मसीह ने जिनसे प्रेम किया उनका खासियत को आप समझना है कि क्या वो उस प्रेम को पाने के लिए लायक है या नहीं। रोमियो का पत्री उसका पांच अध्याय में हम लोग इस प्रकार पढ़ते हैं कि मसीह ने किन से प्रेम किए। आप जरा सा देखिएगा, वहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं उसका पांच अध्याय और उसका सात और आठ पद में हम लोग इस प्रकार पढ़ते हैं, किसी धर्मी जन के लिए कोई मरे ये तो दुर्लभ है, परंतु हो सकता है किसी भले मनुष्य के लिए कोई मरने का भी साहस करे। परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीति से प्रकट करता है कि जब हम पापी ही थे तब मसीह हमारे लिए मरा। प्रियो, मसीह ने किससे प्रेम किया? मसीह ने किसके लिए अपना जान को दिए? किसी धर्मी के लिए नहीं दिया था, किसी भले आदमी के लिए नहीं दिया था। पौलुस कह रहे हैं भले आदमी के लिए, धर्मी के लिए कोई मरने का साहस तो ले, परंतु पापी के लिए कौन मरेगा? बुरे लोगों के लिए कौन अपना जान देगा? यीशु मसीह ने जिनसे प्रेम किए वो उसके लिए लायक नहीं थे। प्रभु यीशु मसीह ने पापियों के लिए अपना जान को दिए। प्रियो, प्रभु यीशु मसीह ने किन से प्रेम किया? कोई अच्छे आदमी से नहीं, परंतु इस संसार के सबसे बुरे लोगों के लिए, पापियों के लिए प्रभु यीशु मसीह ने अपना प्रेम को दिखाया। तो दूसरी बात हम देख रहे थे कि मसीह की प्रेम की गहराई को यदि आप समझना है तो आपको ये जानना जरूरी होगा कि मसीह ने किससे प्रेम किया, क्या वे उसके लिए लायक थे। और तीसरी बात, इस मसीह के प्रेम के बारे में हम आपको बताना चाहते हैं कि मसीह ने जिनसे प्रेम किया उस प्रेम के कारण उन्होंने क्या प्राप्त किया। मसीह ने जब मानव जाति से प्रेम किए, उसके प्रेम के बदौलत मनुष्य ने क्या प्राप्त किया। हम लोग बाइबल में इस प्रकार पढ़ते हैं, देखो परमेश्वर ने हमसे कैसा प्रेम किया कि हम परमेश्वर का संतान कहलाए। प्रियो, मसीह ने जब हमसे प्रेम किया उसके बदौलत, उसके कारण हमने क्या प्राप्त किया। बाइबल बताती है कि मसीह ने जब हमसे प्रेम किया उसके कारण हम परमेश्वर का संतान बन गए हैं। कितना बड़ा उपलब्धि हमें मिला है। रोमियो का पत्री पांच अध्याय में जब मसीह के प्रेम के बारे में यहाँ बताते हैं तो यहाँ पर भी एक बात हम लोग देख सकते हैं। तो उसका नौ पद में, आठ पद में बताया है कि परमेश्वर ने हम पर अपनी प्रेम की भलाई इस रीति से प्रकट करता है कि जब हम पापी ही थे तभी मसीह हमारे लिए मरा। ये कहने, कहने के बाद उसका नौ पद में हम लोग इस प्रकार पढ़ते हैं, अतः जबकि हम अब उसके लहू के कारण धर्मी ठहरे तो उसके द्वारा परमेश्वर के क्रोध से क्यों न बचेंगे। मसीह ने जब मानव जाति से प्रेम किया, हमारे लिए अपना जान को जब कुर्बानी के तौर पर दे दिए, उससे मनुष्य को क्या लाभ मिलता है? बाइबल बताते हैं कि हम परमेश्वर के क्रोध से बच पाएंगे। प्रियो, पाप करने वाले, बुराई में जीवन बिताने वाले इंसान के ऊपर परमेश्वर का क्रोध प्रकट होने वाला है। बाइबल बताती है कि एक दिन आने वाला है, परमेश्वर मनुष्य के ऊपर न्याय करने वाले हैं। परमेश्वर मनुष्य के ऊपर उन्होंने इस संसार में रहकर करने वाले जो भी बुराई है उसका सजा देने वाला है। बाइबल बताती है कि सारे संसार एक दिन आग के द्वारा जला दिया जाएगा। इस संसार में रहने वाले भी आग के द्वारा भस्म किए जाने वाले हैं। परमेश्वर का क्रोध मनुष्य के ऊपर भड़कने वाले हैं। और हम लोग भविष्यद्वक्ताओं की किताब में हम लोग इस प्रकार पढ़ते हैं, जब परमेश्वर का क्रोध होगा तो उस क्रोध के सामने कौन टिक सकता है? परमेश्वर का जब न्याय होगा उस न्याय के सामने कौन टिक सकता है? परमेश्वर का क्रोध मनुष्य के ऊपर आने वाले हैं। लेकिन प्रभु यीशु मसीह के उस प्रेम परमेश्वर का क्रोध को ठंडा करने के लिए प्रभु यीशु मसीह ने बहाया। प्रभु यीशु मसीह ने उस परमेश्वर की जो आग है उस आग से हमें बचाने के लिए प्रभु यीशु मसीह ने अपना प्रेम हमारे ऊपर फैलाए हैं। प्रियो, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा उस प्रेम को पाने के द्वारा मैं और आप जो परमेश्वर के क्रोध के संतान है, परमेश्वर के प्रिय संतान बन सकते हैं। परमेश्वर का अपना पुत्र और पुत्रियां बन सकते हैं। जो कोई यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं वो आज परमेश्वर का शत्रु नहीं है, वो परमेश्वर के बैरी नहीं है, परंतु वो परमेश्वर का संतान बन जाते हैं। परमेश्वर के साथ एक अलग प्रकार की रिश्ता में आ जाते हैं। उस यीशु मसीह का प्रेम के लिए परमेश्वर का धन्यवाद हो, उस यीशु मसीह का त्याग के लिए परमेश्वर का धन्यवाद हो। यीशु मसीह ने जब पापियों से प्रेम किया, जब प्रभु यीशु मसीह ने उन बैरियों के लिए प्रेम किया, तो उनके ऊपर से परमेश्वर का क्रोध हट गए हैं। तो प्रभु यीशु मसीह की प्रेम की गहराई को हम तभी समझ सकेंगे जब उस प्रेम के जरिए से हमें क्या प्राप्त हुई है, इस बात को जब हम लोग समझेंगे। अंतिम बात मैं आपको परमेश्वर का वचन से बताने के लिए चाहता हूँ, प्रभु यीशु मसीह ने किस मनसा से हमें प्रेम किया। उनकी प्रेम की गहराई तभी हम समझ पाएंगे जब हम इस बात को जानेंगे कि प्रभु यीशु मसीह ने जब मुझसे और आपसे प्रेम किया तो उन्होंने किस आज़ादी से, किस मनसा से हमें प्रेम किया। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका 10 अध्याय और उसके 17 और 18 पद में प्रभु यीशु मसीह ने इस प्रकार बताए कि मैं अपना जान देने के लिए संसार में आया, मुझसे अपना प्राण कोई छीन नहीं सकता, मैं अपनी स्व इच्छा से मैं अपना जान देता हूँ, मुझे अपना जान देने का और वापस लेने का भी अधिकार है। प्रियो, प्रभु यीशु मसीह ने किस मनसा से अपना प्राण को दिया? प्रभु यीशु मसीह से कोई अपना प्राण को छीन नहीं सकते थे। प्रभु यीशु मसीह को कोई जबरदस्ती हमसे प्रेम करने के लिए मजबूर नहीं कर सकते थे। प्रभु यीशु मसीह को अपना जान देने के लिए कोई मजबूर नहीं कर सकते थे। यद्यपि हम देखते हैं कि यहूदी लोगों ने प्रभु यीशु मसीह को पकड़कर पिलातुस के पास लेकर गए और पिलातुस ने यहूदी लोगों का जो षड्यंत्र है, यहूदी लोगों का जो दबाव है, उसके कारण प्रभु यीशु मसीह को मरने के लिए दे दिया। लेकिन आपको और मुझे याद रखने वाली एक बात है, प्रभु यीशु मसीह को किसी ने जबरदस्ती क्रूस पर लेकर नहीं गए। प्रभु यीशु मसीह को किसी ने जबरदस्ती अपना जान देने के लिए मजबूर नहीं किया था। प्रभु यीशु मसीह अपने से, अपनी इच्छा से, उनके प्रेम के कारण, उस प्रेम की गहराई के कारण प्रभु यीशु मसीह ने अपने जान कुर्बानी के तौर पर दे दिए। पिलातुस, हम लोग बाइबल में पढ़ते हैं, यीशु मसीह का न्याय करते समय पिलातुस एक बार आश्चर्यचकित हो गए। पिलातुस एक न्यायाधीश है, उन्होंने कई मुजरिम को और उनका न्याय इससे पहले कई बार कर चुके हैं, लेकिन प्रभु यीशु मसीह का जब न्याय कर रहे थे, पिलातुस के बारे में पढ़ते हैं, पिलातुस वहां पर आश्चर्यचकित हो गया। वो क्यों आश्चर्यचकित हुए? हम लोग वहां पर इस प्रकार पढ़ते हैं कि जब उन्होंने देखा कि यीशु मसीह के ऊपर दोष के ऊपर दोष लगाए जा रहा है, गलत इल्जाम लगाए जा रहा है। पिलातुस इस बात को तो जानते हैं कि इनके ऊपर लगाए जाने वाला जो आरोप है वो गलत आरोप है, और पिलातुस ने यीशु मसीह को कह रहा है बार बार, तुम अपने पक्ष में कुछ तो बताओ। लेकिन यीशु मसीह ने कोई जवाब नहीं दिया। और पिलातुस ने इसके लिए प्रभु यीशु मसीह को इस प्रकार बताए, क्या तुम ये नहीं जानते कि तुझे छोड़ देने का मेरे ऊपर अधिकार है? वहां पर प्रभु यीशु मसीह ने इस प्रकार जवाब दिए, जब तक ऊपर से अधिकार नहीं मिलता तुम कुछ नहीं कर सकते हो। पिलातुस ने सोचा था प्रभु यीशु मसीह अपने पक्ष में कुछ बताएंगे, उसके आधार पर मैं उसे छोड़ सकता हूं। लेकिन प्रियो, प्रभु यीशु मसीह अपने मनसा से जान देने के लिए संसार में आए। प्रभु यीशु मसीह को कोई मार नहीं सकता था।
और हम लोग बाइबल में प्रभु यीशु मसीह के अंतिम समयों के बारे में जब हम लोग पढ़ते हैं, प्रभु यीशु मसीह गतसमने बगीचे में प्रार्थना करने के बाद जब प्रार्थना कर ही रहे थे तो यीशु मसीह को पकड़ने के लिए यहूदी लोग और कुछ रोमी लोग आए और उनको ये पता नहीं था कि यीशु मसीह कौन है। वो यीशु मसीह को तलाश रहे थे। तो यीशु मसीह एकाएक उनके सामने आया और पूछा कि तुम किसे ढूंढ रहे हो? और वे बोले कि हम यीशु को ढूंढ रहे हैं। और यीशु मसीह ने कहा कि मैं हूँ। प्रभु यीशु मसीह ने अपने आप को उनके हवाले कर दिए, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह इस संसार में मरने के लिए आए थे। प्रभु यीशु मसीह ने अपने आप को दुनिया के पापियों के लिए, दुनिया में रहने वाले भक्तहीनों के लिए, उनको बचाने के लिए, अपना प्राण देने के लिए संसार में आए थे। प्रियो, उनकी प्रेम की गहराई को समझ पाना बड़ा मुश्किल है। इसलिए बाइबल बताती है कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया। उस परमेश्वर का प्रेम को समझ पाना हमारे छोटे दिमाग में हम लोगों को मुश्किल है। प्रभु यीशु मसीह ने कितना बड़ा कीमत हमसे प्रेम करके उन्होंने चुकाया। प्रियो, उस प्रेम को हमारे छोटे दिमाग में समझ पाना बड़ा मुश्किल है। उस प्रेम की गहराई तक हमें चले जाना हमारे लिए मुश्किल है। इस प्रकार मैंने एक छोटा सा कहानी सुना है। जब विश्व युद्ध का दूसरे विश्व युद्ध में कुछ अमेरिकी सिपाही लोगों को पकड़कर बंदी बना दिया था और उन्हें जब बंदी बना दिए थे और उनसे कई कार्य, कई कामों को करवाया जाता था। कुछ सिपाही लोगों का झुंड था, लगभग 20 लोगों का झुंड थे, और उनके हाथ में शावल देकर और उनके हाथ में बेलचा देकर उनको भेजा जाता था कुछ काम करने के लिए। छोटे-छोटे गलती पर कई लोगों को मार दिए जाते थे बेरहमी से। तो यहाँ पर 20 सिपाहियों को बेलचा देकर भेजा था उनको कुछ काम करने के लिए, उन्हें गड्ढा खोदना था। और वापस आने पर उन लोगों का जो बेलचा है, जो भी साधन है, उनको दिया गया था और उसका गिनती लेते थे। गिनती में कम हो जाने पर उनको कड़ी सी कड़ी सजा दिया जाता था। और एक बार ऐसे हुआ, इन 20 लोगों के झुंड में जब उनको बेलचा अंत में गिना गया था तो उस समय एक बेलचा नहीं पाया गया। तो उनका जो सरदार था, जो मेजर था, तो उन्होंने उन लोगों को कहा किसका बेलचा गायब है वो सामने आ जाए। लेकिन कोई भी सामने नहीं आया। और इस सूबेदार ने एक और बार उन्हें बताया कि जिसका बेलचा मतलब वापस नहीं लाया वो सामने आ जाए, लेकिन फिर भी कोई नहीं आया। उनको गुस्सा आया। उन्होंने कहा कि अगर तुम में से कोई मारने के लिए तैयार नहीं है तो मैं तुम में से पांच लोगों को मार दूंगा। तो उन्होंने गिनती शुरू किया, लेकिन कोई भी सामने आकर उस बात को अंगीकार करने के लिए तैयार नहीं था। पांच आदमी को मरना तय था। तो उस समय क्या हुआ, एक व्यक्ति, एक जवान सामने आया, उनका सिर झुका हुआ था और उन्होंने उनसे कहा कि मैं ही हूँ जिसका बेलचा गायब हो गए थे, वहाँ पर छोड़ करके आया था। और उस मेजर साहब ने उस व्यक्ति को मार के उनको ख़त्म कर दिए। और उसके बाद बाकी उन्नीस लोग वापस चले गए। जब बाकी उन्नीस लोग वापस जा रहे थे, वे आपस में पूछने लगे कि क्या हुआ, किसका बेलचा गायब है। उन लोग जाकर के वहाँ पर बेलचे गिनने लगे। जब वहाँ पर बेलचा गिनने लगा तब देखा तो वहाँ पर बीस बेलचा पाया गया है। जब उन्होंने देखा बीस बेलचा है तो उनको एक बात मालूम हुआ, दूसरों को बचाने के लिए उस व्यक्ति ने अपना जान को कुर्बानी के तौर पर दे दिया। तो उनको उस व्यक्ति के प्रति कितना कृतज्ञता हुआ होगा। प्रियो, प्रभु यीशु मसीह ने मुझे और आपको बचाने के लिए कितना बड़ा, कितना बड़ा कुर्बानी उन्होंने कर दिया। और उस यीशु मसीह का प्रेम को मुझे और आपको समझने की ज़रूरत है। पौलुस मुझे और आपको बुला रहे हैं, आओ उस मसीह की प्रेम की गहराई को पहचानो। प्रियो, यदि मैं और आप पापों में अभी भी जीवन बिताने वाले हैं, प्रभु यीशु मसीह आपको और मुझे देखकर उस सूली से आपको पुकार रहे हैं, बेटा और बेटी, मेरे प्रेम के प्रेम को पहचानो और मेरा प्रेम को बेकार जाने ना दो। मैंने तुम्हें बचाने के लिए, आने वाला उस क्रोध से तुम्हें बचाने के लिए मैंने अपने जान को दे दिया है। मेरे प्रेम को पहचानो, मेरे पास आओ और आने वाले उस अनंत काल की नरक से बच जाओ, छूट जाओ। प्रियो, आपके लिए एक निमंत्रण है आज, प्रभु यीशु मसीह के पास आओ, उस प्रेम को पहचानो। उन्होंने जिस गहराई से आपको प्रेम किया है उस प्रेम को पहचानो और प्रभु यीशु मसीह के प्रेम में बने रहो। परमेश्वर इस वचन के द्वारा आपको मदद करे। आइए हम एक छोटी सी प्रार्थना के द्वारा आ, इस कार्यक्रम को हम लोग समाप्त करेंगे। हम चाहेंगे कि आप अपनी आंखों को बंद करें, उस मसीह के प्रेम को पहचानने का और उस मसीह के प्रेम को अपने जीवन में कार्य करने का आप एक मौका दें। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें। स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद करते हैं आपका पुत्र यीशु मसीह के लिए। उस मसीह के प्रेम को हमें जानने का बुद्धि और ज्ञान दे।
जो हमारी समझ से परे हैं, और उस प्रेम की गहराई को हम जानने का आज कोशिश कर रहे थे। आज हमारे मनों में प्रभु जी उस प्रेम समझने के लिए हमें बुद्धि और ज्ञान दे। प्रभु जी हम उस प्रेम के तले हम आते हैं, उस क्रूस के तले हम आते हैं जहाँ पर आप हमारे पाप के बोझ को लेकर अपने जान को दे दिए। प्रभु जी हम अपने पापों को आपके सामने मानना चाहता हूँ। उस प्रेम का जो आशीष है, फल है, हम उसे पाना चाहते हैं। हम उस अनंत काल की जो क्रोध है उससे छूटना चाहते हैं। आप हमारी सहायता करें, आप हमारी मदद करें, प्रभु यीशु मसीह के नाम में, आमीन। और आप सब लोग बड़ी सब्र के साथ परमेश्वर का वचन सुना है। परमेश्वर आपको आशीष दे, मदद करे इस प्रेम को और पहचानने के लिए, प्रभु के प्रेम में बने रहने के लिए परमेश्वर आपको सहायता करे। परमेश्वर के नाम की स्तुति हो।
अगर परमेश्वर ने इन वचनों के द्वारा आपसे बात की है और आप इस विषय पर अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या किसी भी प्रार्थना के विषय को बांटना चाहते हैं तो निस्संदेह हमसे संपर्क करें। हमारा पता jeevan jal, Navbhavna बिल्डिंग, 422 SVS road, post box number 19161, Prabha Devi, Mumbai 400025। प्रार्थना एवं मुफ्त बाइबल करस्पॉन्डेंस कोर्स के लिए हमें संपर्क करें। अपना नाम और पूरा पता तुरंत एसएमएस करें। मोबाइल नंबर सात सात एक शून्य छः पाँच एक एक पाँच, लैंडलाइन नंबर शून्य दो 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 चार दो दो एक आठ चार दो, email ID gospel broadcast at the rate Yahoo dot com, web address W W W dot L W G B dot O R G, YouTube address Jeevan Jal T V at the rate YouTube. Jeevan Jal कार्यक्रम को हर सोमवार और बुधवार शाम साढ़े छः बजे और हर शनिवार रात नौ बजे आप इसी चैनल पर देख सकते हैं। और Living Waters English programme Goodnews channel पर हर शुक्रवार शाम साढ़े छः बजे देख सकते हैं। धन्यवाद।